जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC GD commando में। दोस्तों ये वीडियो स्पेशली ssc gd का एक नोटिस वायरल हो रहा है, जो ssc gd notification को लेके आप सभी को पता है कि ssc gd की जो 2022 की है नोटिफिकेशन आने वाली थी। नोटिफिकेशन किस डेट को आएगी ये भी क्लियर हो रखा है कि 10 दिसंबर को इसकी नोटिफिकेशन आएगी। 10 दिसंबर दो हज़ार तेईस, दो हज़ार सॉरी, दो हज़ार बाईस से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसके बाद में एक ये नोटिस है जो कि आपको बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है कि ssc gd में जिस प्रकार का नोटिस आता है उसी प्रकार का बहुत सारे बच्चे मेरे को भेज रहे हैं कि सर ये सही है या नहीं है। पहले बात मैं आपको ये बता दूं, बिल्कुल इसके सही होने के चांसेस ज़्यादा है। हाँ ये बात जरूर है कि ssc gd की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिस नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कई बार ऐसा होता है, जैसे बहुत सारी ऐसी वेबसाइट और ये कई बार ssc gd की ओरिजिनल साइट पर आने से कई दिन पहले ही ये चीजें ओपन कर देते हैं और वो सही निकलती है। कई बार आपको रिजल्ट भी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जैसे कल जो आएगा वो कई जैसी ऐसी वेबसाइट है जिन पे एक दिन पहले ही आ जाता है, ठीक है। तो इस नोटिस में सत्यता तो हो सकती है। क्यों हो सकती है, देखो इसमें जो दे रखा है कि लास्ट जैसे कब से आएगा, 10 दिसंबर से इसके फॉर्म भरे जाएंगे 19/1/2023 तक, ठीक है। इसकी लास्ट डेट ऑफ टाइमिंग यानी कहने का मतलब जो भरा जाएगा वो 19 तारीख तक भरा जाएगा, ये पूरी इसमें डिटेल है। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा पंगा दे रखा है, वो क्या है, वो एज को लेकर है। वैकेंसी कितनी है मैं आपको बताऊं, जैसे सभी अनुमान लगा रहे कि अस्सी हजार के आसपास वैकेंसी, इसमें वैकेंसी दे रखी है छप्पन हजार तीन सौ दो पोस्ट की, छप्पन हजार तीन सौ दो पोस्ट की। इसमें सभी विभाग की वैकेंसी दे रखी है। मैं आपको बताऊं अगर थोड़ा सा इसको ओपन करके तो आप देखिएगा ध्यान से, सभी विभाग की इसमें वैकेंसी दे रखी है। मैं ओपन कर रहा हूं, आप थोड़ा धैर्य बना के रखिए। देखो हर एक डिपार्टमेंट की BSF की टोटल वैकेंसी ग्यारह हजार दे रखी है, ठीक है। सीआईएसएफ की लगभग साढ़े तीन हजार है। CRPF की इस बार वैकेंसी बहुत दी है, लगभग छब्बीस हजार आठ सौ छप्पन पोस्ट की वैकेंसी दी है। एसएसबी में सात हजार पोस्ट की वैकेंसी है। ITBP में लगभग पंद्रह सौ पोस्ट की वैकेंसी है। Assam-Riffles में लगभग पांच हजार पोस्ट की वैकेंसी है और एनआईए में दो सौ बयालीस पोस्ट की, एसएसएफ में दो सौ तैंतालीस पोस्ट की। ये टोटल वैकेंसी कुल मिला के लगभग छप्पन हजार, जिसमें लड़के और लड़कियों के दोनों की मिला के इसमें सत्यता हो सकती है हंड्रेड परसेंट। क्यों हो सकती है? क्योंकि कई बार ऐसे नोटिस आते हैं बाद में वो सही होते हैं। ssc gd में आपको बताता हूँ, ठीक है। ये इसमें सत्यता की काफी उम्मीद है। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं है, लेकिन हाँ इतनी पदों की वैकेंसी इस बार होनी होनी है, कम से कम इससे ज्यादा ही होगी। अब इसमें जो सबसे बड़ों का बच्चों का जो कंफ्यूजन है वो है एज को लेकर। देखिए एज का क्या है, आरक्षण सेम है, सब कुछ सेम है, सिलेबस सेम दिया गया है, सिलेबस में कुछ भी चेंज नहीं किया गया है, आरक्षण में कुछ भी चेंज नहीं है, एजुकेशन टेंथ पास ही रखा गया है, एजुकेशन को भी चेंज नहीं किया गया है। ध्यान रखिए जितने भी बच्चे टेंथ पास है।
वो। लेकिन आप एक बात याद रखिएगा लाडलो, आपको अपनी एजुकेशन रोकना नहीं है, कम से कम आपको ट्वेल्थ पास करना है, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है अभी आपके पास में टेंथ पास है, किस दिन ये ट्वेल्थ पास की वैकेंसी बन जाए। ध्यान रखिएगा इस बात के लिए। तो आपको एजुकेशन पे स्पेशली फोकस करना है लाडले। ध्यान अगर एक चीज और कि अगर आप ssc gd की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं तो COMMANDO ACADEMY का APPLICATION से कर सकते हैं आप ऑनलाइन तैयारी। ऑफलाइन भी आप हमारे पास में आके ssc gd के लिए स्पेशल गारंटी बेच चलते हैं हमारे, उसमें आप एडमिशन ले सकते हो। उसकी डिटेल नीचे दिए गए नंबर से आप ले सकते हो लाडलो। अकेडमी हमारी Kuchaman City Rajasthan में, ऑनलाइन जो APPLICATION है उसका नाम COMMANDO ACADEMY के नाम से, सिपाही बैच चल रहा है, आप ले सकते हो। पंगा जो इसमें है ना, मैं आपको बताता हूं पंगा कहाँ है। देखिए पंगा इसमें एज का हो रखा है, बाकी सेम चीजें सब सेम है। एज को लेकर थोड़ी सी समस्या आ रही है, मैं बताता हूं आपको। एज इसमें बता रखा है कि जो एज काउंटिंग होगी वो 1 जनवरी 2022 से होगी। अगर एज काउंटिंग 1 जनवरी 2022 से अगर हुई, 1 जनवरी 2022 से हुई, तो आपको पता है कि 2005 वाले जितने भी बच्चे हैं ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और इसमें रीजन दिया जा रहा है कोरोना, कि कोरोना के कारण ये भर्ती डिले आ रही है, लेकिन ये भर्ती तो लेट हो ही नहीं रही है, भर्ती तो अपने टाइम पर है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें एज, अगर तो अगर आप कई बच्चे पूछेंगे सर आपके हिसाब से फिर कैसे एज काउंट होती है, देखो एज अगर 2022 से नहीं, आज तक ऐसे जीडी में ऐसा हुआ कि जिस दिन नोटिफिकेशन आती है, यानी 10 दिसंबर 2022 को नोटिफिकेशन आएगी, तो उसी दिन से इसकी एज काउंट होती है। लेकिन इस बार क्या हुआ, इस बार ये हुआ है, ये बताया जा रहा है कि 1 जनवरी 2022 से एज काउंटिंग। अगर 1 जनवरी 2022 के हिसाब से एज काउंटिंग करेंगे तो 2005 वाले 18 साल के नहीं होंगे, और ssc gd के एज क्राइटेरिया में कम से कम 18 साल का बच्चा होना चाहिए। लेकिन वो एक साल अगर 1 जनवरी 2022 से करेंगे तो जो बच्चे ओवर एज हो रहे हैं उनको फायदा होगा, ठीक है, उनको फायदा हो जाएगा। क्यों? उनको मौका मिल जाएगा। अगर ऐसा होता है तो भी ज्यादा डरने वाली बात नहीं, क्योंकि उन बच्चों को मौका मिल जाएगा, नहीं तो उनको पास में मौका चला जाएगा। ओबीसी आरक्षण जो छूटे हैं उनमें सेम रखी गई है। इसमें देखो मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पर एज के बारे में लिखा गया है, मैंने भी कुछ देर पहले ही पढ़ा है उसको, अभी आपके सामने। हाँ ये रहा एज, देखो 1 जनवरी 2022 से, और कम से कम वो कब से कब पैदा हुआ चाहिए, देखो जीरो दो यानी 2 जनवरी 1999 से लेकर 1 जनवरी 2004 से पहले पहले पैदा हुआ बच्चा ही फॉर्म भर पाएगा जनरल कैटेगरी का। इस कैटेगरी का, जनरल कैटेगरी का। अब जो बाकी कैटेगरी है उसमें आप देख लीजिए, ओबीसी में इसमें 3 साल की छूट मिल जाती है, एस सी एस टी को इसमें पाँच साल की छूट मिल जाती है, वो छूट आप इसमें ऐड कर सकते हो। लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये है कि 2005 वाले जो बच्चे उम्मीद लगाए बैठे या फॉर्म भरने की ताक में बैठे, उनका थोड़ा सा सपना टूट सकता है। लेकिन ध्यान रखिए लाडलो, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम लग रही है मुझे, क्योंकि ऐसे चांस बहुत कम होते हैं। अब यह है पंगा कि जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पर यह नोटिस नहीं आ जाए तब तक हम इसको 100% नहीं मान सकते, ना ही इस एज क्राइटेरिया को हम 100% मान सकते हैं। इसलिए दोनों जो ओवर एज हो रहे वो बच्चे भी और जो 2005 का जिनका जन्म है वो बच्चे भी इसकी तैयारी करते रहिए लाडलो, आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि क्या पता किस ओर चले जाए, तो आपको दोनों को ही तैयारी करते रहना चाहिए। लेकिन हाँ, ये बात क्लियर है कि ये वैकेंसी लगभग साठ हज़ार पोस्ट तो कम से कम रहेगी, बाकी मैक्सिमम अस्सी हज़ार पोस्ट तक की ये वैकेंसी हो सकती है। और इसमें अगर ये साठ हज़ार की आएगी तो भी सत्तर हज़ार के आसपास चले जाएगी, क्योंकि वैकेंसी ssc gd में बढ़ती रहती है, कई बार बढ़ती है, तो सत्तर हज़ार के आसपास अगर साठ इतनी भी आएगी तो भी सत्तर के आसपास आंकड़ा टच करेगी। वैकेंसी दस दिसंबर को आएगी, ये क्लियर है। अब इस नोटिस की पूरी सत्यता इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि ssc gd की जो ऑफिशियल वेबसाइट है लाडलो S S C dot N I C dot in, उस पर इसके बारे में अभी तक कोई भी नोटिस जारी नहीं हुआ। आप देख सकते हैं, मैं आपको अगर दिखाऊं तो चलिए आपको दिखा भी देता हूं, अगर आपको देखना है तो S S C dot N I C dot in, इस पर देखिए, इस पर ऐसा कुछ भी नहीं है। एग्जामिनेशन कैलेंडर जरूर आ रखा है, इसके अनुसार आपको दिखा देता हूं कि आपकी जो ये वैकेंसी ssc gd वाली वो मैं, ये देखो कांस्टेबल ssc gd central दस दिसंबर से फॉर्म भरे जाएंगे। ये देख लीजिए जी, यहाँ से दस दिसंबर से फॉर्म भरे जाएंगे जो कि उन्नीस एक दो हज़ार तेईस तक भरे जाएंगे। इस बात में हंड्रेड परसेंट सत्यता है कि ये दस तारीख को वैकेंसी आने वाली है। जो भी बच्चे अब घर पर तैयारी कर रहे हैं, आप कहीं पे भी करें, लेकिन जी जान लगा दीजिए क्योंकि वैकेंसी बहुत बड़ी है और ऐसा मौका दोबारा आपको नहीं मिलेगा। जय हिंद, जय भारत लाडलो।